हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसे आर्टिकल को लेकर के आए हैं जो आपके एग्जाम से प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। हर एक एग्जाम में ऐसे जो संविधान के अनुच्छेद न्यूज में होते हैं वहाँ से सवाल पूछे जाते हैं और इसका काफ़ी इंप्लीमेंटेशन होता है हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रैक्टिकल लाइफ में भी। हम आज का जो टॉपिक कवर, कवर करेंगे, जो आर्टिकल संविधान का हमारा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के जो आर्टिकल होते हैं, अनुच्छेद होते हैं, जो न्यूज में होते हैं, हम उनको लेकर के आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ ये बताना चाहूंगा कि न्यूज में क्यों रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक ऐसा केस लिया है, उसमें यह कहा है कि अगर जो एमपी एमएलए होते हैं या संसद या फिर जो विधायक होते हैं, अगर उनको जो प्रिविलेजेस संविधान के अंतर्गत, प्रिविलेजेस का मतलब इम्यूनिटी, कुछ जो छूट मिली है संविधान के अंतर्गत, उसके कॉन्टेक्स्ट में ये बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बता बात कर रहा हूँ। देखिए 1990 और 1993 में केस आया हुआ था और 1998 में ये कंप्लीट हुआ। हुआ क्या था कि उन्नीस सौ तिरानवे में जब विपिन नरसिम्हा राव की सरकार थी तो उस समय कुछ ऐसा हुआ था कि कुछ पॉलिटिकल पार्टी सरकार के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लाई हुई थी। नो कॉन्फिडेंस मोशन तब लाया जाता है जब संविधान बहुमत में ना होती। बहुमत का मतलब यह होता है कि सरकार मेजोरिटी में नहीं होती है, अल्पसंख्यक होती है, उसकी जो मेंबर्स होते हैं कम होते हैं। लेकिन उस दरमियान कहा, कहा यह जा रहा था कुछ विधा सांसदों को पैसा दे दिया गया और उनको बोला कि सरकार के सपोर्ट में आप वोट दीजिए। अगर कोई विधायक पैसा लेकर के, विधायक या संसद पैसा लेकर के किसी पार्टी को जो कि सपोर्ट करता है तो समझिए कि वो एक तरह का घूस है या फिर इस तरह से बोल सकते हो कि रिश्वत लेने की बात करती है। दूसरी चीज, जब हाउस होता है, पार्लियामेंट या असेंबली होती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में वो कुछ बोलते हैं तो उनको इम्यूनिटी मिली होती है, प्रिविलेजेस मिला होता है। और ये प्रिविलेजेस दो तरह का होता है, पहला होता है कलेक्टिव और दूसरा होता है इंडिविजुअल। कलेक्टिव प्रिविलेजेस का मतलब होता है पूरा जो ग्रुप होता है मिनिस्टर का वो एक साथ होता है। इंडिविजुअल का मतलब होता है कोई व्यक्ति जब अपनी व्यक्तिगत पर्सनल ओपिनियन के पॉइंट ऑफ व्यू में करता है। तो ये जो प्रिविलेजेस या इम्यूनिटी चीजें मिली गई हैं संविधान की अनुच्छेद, संविधान की अनुच्छेद 105 एंड 194 के अंतर्गत मिला गया है। और इसी से हम दो का दो आर्टिकल और जोड़ेंगे, एक आर्टिकल 14 हम जोड़ेंगे, 14 है, और दूसरा आर्टिकल हम जोड़ेंगे 129, 21, 121 और 14, मतलब चार आर्टिकल को हम आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले। सबसे पहले मैं दो आर्टिकल के बारे में डिस्कस करूंगा जिसमें हमारे लेजिस्लेचर जो कानून बनाने वाले लोग हैं उनको जो इम्यूनिटी मिली है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आर्टिकल 105 के बारे में बात करूंगा जिसमें ये बात की गई जो संसद होते हैं, एक सेकेंड, जो संसद होते हैं, संसद, संसद मतलब विधा, जो, जो पार्लियामेंटेरियन होते हैं जिसको एमपी के नाम से जाते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इनको इम्यूनिटी मिली। देखिए power privileges house of the parliament a member community committee जो हमारे सांसद होते हैं उनको कुछ छूट मिली गई होती है कि वो अपना इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं। दूसरा आर्टिकल मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, अब थोड़ा सा पेशेंस रखें क्योंकि हम सीधे चलेंगे आर्टिकल, एक सेकेंड मैं सीधा चलूंगा आपको आर्टिकल वन वन आपका वन, यहाँ पे अगर मैं बात करूं 194 आर्टिकल के कॉन्टेक्स्ट में लेकर के मैं बातें करूंगा। यहाँ पे सबसे पहले मैं लेकर के चल रहा हूं आप लोगों को 194 आर्टिकल के कॉन्टेक्स्ट में, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। 194, एक सेकंड मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, 194, एक सेकंड हमें बस टाइम दीजिए पाँच मिनट क्योंकि लेक्चर बहुत मैं छोटा बनाने वाला हूँ, ठीक है। 194, एक सेकंड, एक सेकंड रुक जाइएगा, टाइम दीजिएगा। 194, एक सेकेंड, 194 आर्टिकल पे चलेंगे हम सीधे। 194, 190, 92, 93, 94, ओके। अब यहाँ पे आपको आर्टिकल देखने को मिलेगा 194 और 194 जो आर्टिकल दिया गया इसमें जो है कि यहाँ पे आप देखेंगे 194 में, इसमें जो कि हमारे जो एमएलए होते हैं उनकी कॉन्टेक्स्ट में उनको पावर प्रिविलेजेस वगैरह कमेटी और member of the as a house के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया होता है। अब हम इसके साथ आर्टिकल एक और हम यहाँ पे ऐड करेंगे। मैं व्हाइट बोर्ड लेता हूँ यहाँ पे, वो आर्टिकल 121, एक सेकेंड थोड़ा सा टाइम दीजिएगा। आर्टिकल 121 आर्टिकल के बारे में करेंगे। इसमें क्या है, जो हाई कोर्ट होती है एंड सुप्रीम कोर्ट होती है, इसके वर्किंग को, ठीक है, वर्किंग को, ठीक है, वर्किंग को जो है कि parliament, parliament and state legislative assembly में डिस्कस नहीं किया जा सकता, ठीक है, डिस्कस नहीं किया जा सकता, पहली चीज। दूसरी चीज ये होती जो आर्टिकल हमारा 14 बोलता है, जो हमारा फंडामेंटल राइट के अंतर्गत है, ये क्या था, equality, equality before, before law, equality before law मतलब कानून के, कानून के समक्ष समान अधिकार, समानता या फिर समान अधिकार की बात करेंगे। कहने का मतलब है कि ये जब कानून कोई बनता है, मान लीजिए पास्को, पास्को एक्ट बना हुआ है, तो इसके अंतर्गत चाहे अंबानी हो या फिर कोई टी बेचने वाला, कोई दुकानदार या रिक्शा चलाने वाला, सबको इक्वल जो कि ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अब बात क्या आती कि आप कहेंगे कि आर्टिकल 14 को आप जो है कि, अ, 105 एंड 194 के अंतर्गत क्यों डिस्क ऐड कर रहे हो आर्टिकल 14 को, क्योंकि जब यहाँ पे किसी एमएलए एंड एमपी को बोलने नहीं दिया जाएगा। तो होता क्या है, ये राइट टू अगेंस्ट फ्रीडम जो लॉ के अगेंस्ट में जो है कि ये डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है। और दूसरा 121 जो आर्टिकल 121, इसमें ये कहा गया है कि जो पार्लियामेंट में काम, काम किया जाता है और इसमें supreme court and high court के काम का जिक्र नहीं किया जाएगा, ठीक है, बस एक केस को छोड़ करके, ठीक है, एक केस को छोड़ करके एक्सेप्टिंग कब, जब जजों का, जजे का इम्प्ली-, इम्पीचमेंट होता है। इम्पीचमेंट का मतलब जब उनको हटाया जाता है इनको वहां से। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमने क्या बात किया, चार आर्टिकल को बारे में बात किया। एक पहला हमने बात किया 105, दूसरा हमने बात किया 194, तीसरा आर्टिकल 121 और चौथा आर्टिकल 14 के बारे में बात किया। एक बार फिर ये एमपी के प्रिविलेजेस वगैरह की बात करता है, ये एमएलए के बारे में बात करता है, और ये जो कि जुडिशरी के फंक्शन को लेजिस्लेशन में डिस्कशन से प्रिविलेज वो रोकता है, और इसमें इक्वालिटी बिफोर लॉ की बात करता है। तो ये था हमारा ब्रीफ में आर्टिकल के बारे में। तो इस डिस्कशन में इतना ही, तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion. जय हिंद, जय भारत।